दोस्तों अगर आप गूगल के मदद से कोई भी एप्लीकेशन को डाउनलोड करते हो या फिर कोई भी APK फाइल को अगर आप डाउनलोड करते हो, बट डाउनलोड करने के बाद दोस्तों जब भी आप उस एप्लीकेशन को, उस APK फाइल को इंस्टॉल करना चाहते हो, वो दोस्तों इंस्टॉल नहीं हो पाता है। सिंपली से आपके सामने लिखा आ जाता है app not install. अगर दोस्तों आपके साथ ये प्रॉब्लम है तो आज की इस वीडियो में मैं दोस्तों इसी का सॉल्यूशन लेके आया हूँ एंड लाइव मैं अपने फ़ोन पर अभी आपको लेके जाऊँगा एंड दिखाऊंगा किस तरह से दोस्तों इस प्रॉब्लम को आप सॉल्व कर सकते हो एंड साथ ही साथ किस तरह से दोस्तों आसानी से आप उस एप्लीकेशन को या फिर उस APK फाइल को आप किस तरह से अपने फ़ोन में इंस्टॉल कर सकते हो। बट दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक ही चीज़ बोलना चाहूँगा, वीडियो को मिस मत करना। जो चीज़ मैं वीडियो में बता रहा हूँ उस सारे सेटिंग को आप अच्छी तरह से देख लेना। अगर नहीं देखते हो दोस्तों आपका प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो पाएगा। Then आप बाद में मुझे कमेंट में बात बताना कि मेरा प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो रहा है, फिर से वही प्रॉब्लम आ रहा है। तो इसीलिए बोलूँगा वीडियो को दो तीन मिनट की वीडियो अच्छी तरह से देख लेना। तो अब चले करते हैं वीडियो को फटाफट start without wasting a second.
दोस्तों तो सिंपली से आ चुके हो मेरे फ़ोन की होम स्क्रीन पे। चलिए आप बैक दिखाता हूँ किस तरह से दोस्तों इस प्रॉब्लम को आप सॉल्व कर सकते हो। इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए सबसे पहले दोस्तों आपको सेटिंग को ओपन करना होगा। सेटिंग को आप जैसे ही ओपन करते हो ऊपर में आपको Search बार देखने को मिला। Search बार में जाकर सिंपली से दोस्तों यहाँ पे आपको लिखना है स्टोरेज। जैसे ही दोस्तों आप स्टोरेज लिख देते हो सिंपली दोस्तों आपको स्टोरेज को ओपन करना एंड स्टोरेज को ओपन करने के बाद सबसे पहले यहाँ पे आपको करना क्या है, सबसे पहले दोस्तों आपको चेक करना है कि आपके फ़ोन में जगह है, क्या आपके फ़ोन में स्टोरेज है या फिर आपका मेमोरी फुल है। तो सबसे पहले आपको अच्छी तरह से ये चेक करना है। अगर दोस्तों आपका मेमोरी नहीं खाली, आपका अगर फ़ोन में जगह नहीं है तो दोस्तों आपको ये प्रॉब्लम आ सकती है। अगर सबसे पहले दोस्तों आप ये चेक करना कि आपका मेमोरी खाली है या फिर नहीं। अगर दोस्तों आपका मेमोरी खाली है फिर भी इंस्टॉल नहीं हो रहा है तो उस केस में आपको करना क्या है दोस्तों, सिंपली से यहाँ से बैक जाना है एंड दोस्तों आपको अपना प्ले स्टोर को ओपन करना है। जैसे कि देख पा रहे हो मैं अपना प्ले स्टोर को ओपन करता हूँ। प्ले स्टोर को ओपन करने के बाद राइट के टॉप साइड में आपको आपका प्रोफाइल आइकॉन देखने को मिल रहा है। सिंपली से दोस्तों आपको प्रोफाइल के आइकॉन पे क्लिक करना है एंड सबसे पहले ये ऑप्शन आपको देखने को मिल रहा है manage apps and device. Simply से दोस्तों आपको मैनेज ऐप एंड डिवाइस पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों आपके करना क्या है, यहाँ पे दोस्तों आपको सबसे पहले एक ऑप्शन देखने को मिला है नो हार्मफुल ऐप फाउंड। तो सिंपली से दोस्तों नो हार्मफुल ऐप फाउंड पे क्लिक करना है। क्लिक करने का दोस्तों यहाँ राइट के टॉप साइड में आपको एक सेटिंग का आइकॉन देखने को मिल रहा है। तो सिंपली से दोस्तों आपको सेटिंग के आइकॉन पे यहाँ पे क्लिक करना है। क्लिक करने का दोस्तों यहाँ पे करना क्या है, यहाँ पे आप ध्यान से देखना। यहाँ पे दोस्तों दो सेटिंग आपको देखने को मिला है। तो सिंपली से दोस्तों आप इस दोनों को यहाँ से डिसेबल कर देना। डिसेबल करने के बाद दोस्तों एक बार फिर से अगर आप ट्राई कर लेना कि आपका ऐप इंस्टॉल हो रहा है या फिर नहीं। अगर नहीं हो रहा है तो दोस्तों एक ही प्रॉब्लम है, तो उसे आप किस तरह से सॉल्व कर सकते हो। उसके लिए करना क्या है, फिर से दोस्तों आपको अपने फ़ोन का सेटिंग को ओपन करना है। ओपन करना है सिंपली से एंड यहाँ पे Search बार में जाना है एंड सिंपली से आपको यहाँ पे लिखना है अननोन, अननोन सोर्स इंस्टॉलेशन। जैसे ही आप अननोन लिखोगे नीचे में दोस्तों आपको अननोन सोर्स इंस्टॉलेशन सिंपली से लिखा आ जाएगा। तो सिंपली से आप पे इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे कुछ टाइम लग सकता है, ये डिपेंड करता है कि आपके फ़ोन में कितना स्टोरेज है, कितना ऐप वगैरह है। तो उसलिए यहाँ पे दोस्तों अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे आप वेट कर लेना। वेट करने का दोस्तों आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस खुल के आ जाएगी। तो यहाँ पे आपको करना क्या है, तो उससे पहले दोस्तों एक बात मैं बता दूं, जैसे कि आपने गूगल से कोई भी फाइल को, कोई भी एपीके फाइल को डाउनलोड किया और वो इंस्टॉल नहीं हो रहा है, तो जैसे कि देख पा रहे हो दोस्तों, अगर आपने गूगल से किया तो यहाँ पे आपको क्रोम के जस्ट सामने दोस्तों आपको डिसेबल देखने को मिला, तो इसे आपको एनेबल करना है। एनेबल करने का दोस्तों यहाँ पे आपको अलाउ दे देना। जैसे ही दोस्तों आप अलाउ दे दोगे तो आपका ये प्रॉब्लम हंड्रेड परसेंट दोस्तों मैं गारंटी के साथ कह सकता हूँ, अगर इस तीनों चीज़ को आप अच्छे से ट्राई करते हो तो आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो चुका है।
तो I hope कि दोस्तों आप लोगों ने सीख लिया होगा किस तरह से दोस्तों इस प्रॉब्लम को आप सॉल्व कर सकते हो एंड साथ ही साथ किस तरह से दोस्तों इस एप्लीकेशन को आप किसी भी एप्लीकेशन, किसी भी एपीके फाइल को बहुत ही आसानी से आप अपने फ़ोन में इंस्टॉल कर सकते हो। एंड साथ ही साथ दोस्तों अगर आपको वीडियो भी पसंद आई हो तो वीडियो को एक लाइक जरूर कर देना एंड साथ ही साथ दोस्तों आप चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर देना, because दोस्तों इस चैनल पे आपको इसी तरह के यूजफुल एंड हेल्पफुल कंटेंट मिलते रहती है। तो दोस्तों तब तक के लिए जय हिंद, इसी तरह के वीडियो के साथ मिलता हूँ नेक्स्ट टाइम।